गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी क्लास फिफ्थ की हिंदी वैभव का थर्ड लेसन तृतीय अध्याय आपको पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि एक लेख है, जिसका शीर्षक है जल ही जीवन है। जल का समस्त जीवों में वनस्पति जगत हेतु महत्व इस पाठ में सविवरण बताया गया है। सविवरण मीन्स विवरण सहित, उसका मतलब कि जल का क्या महत्व है हमारे जीवन में, सिर्फ हमारे ही जीवन में नहीं, जीव जंतु वनस्पति इनके जीवन में भी जल का कितना महत्व है। बच्चों, पृथ्वी पर जल को अमृत कहा जाता है। हमारे जीवन में वायु के बाद जल का महत्व सर्वोपरि है, यानी सबसे अधिक है, इसका कोई विकल्प नहीं है। आज से लगभग सत्तावन सौ लाख वर्ष पूर्व पृथ्वी पर जल की उत्पत्ति मानी जाती है। उत्पत्ति मीन्स जब जल पैदा हुआ था, इस पृथ्वी पर दिखाई दिया था या पैदा हुआ था, जिस समय इसकी उत्पत्ति या पता चला था। जल सृष्टि के पांच प्रमुख तत्वों में शामिल है। सृष्टि मीन्स हमारी पृथ्वी, जिसके अभाव में जीवन की कल्पना असंभव है, मतलब संभव नहीं है। जल के बिना हमारे जीवन की कल्पना भी संभव नहीं है। महासागर पृथ्वी के क्षेत्रफल का लगभग बहत्तर प्रतिशत भाग घेरे हुए है। इनमें तेरह लाख अरब टन पानी होने का अनुमान लगाया गया है। आकार और गहराई के क्रमानुसार धरती पर चार महासागर हैं। नदियों, वर्षा और बर्फ पिघलने से पानी रिसकर विभिन्न दरारों से भूमि के अंदर प्रवेश करता है, वह भूमिगत जल कहलाता है। जो जल वर्षा और बर्फ पिघलने से पानी रिसकर जो हमारी भूमि यानी पृथ्वी के अंदर चला जाता है, वह भूमिगत जल कहलाता है। सिंचाई तथा पीने योग्य पानी की पूर्ति के लिए कूपों और नलकूपों द्वारा भूमिगत जल का उपयोग किया जाता है। जो नल लगाते हैं हम, हेडपंप वगैरह, जिनसे हमें पानी मिलता है, यह भूमिगत जल मीन्स जो पृथ्वी के अंदर जो जल है वो उन नलकूपों के द्वारा यानी उन हेडपंपों के द्वारा हम तक पहुंचता है। बच्चों, तुम जानते हो जल को जीवन कहा जाता है। जब गर्मी के दिनों में तुम कहीं से आते हो या खेल कर दौड़ भागकर कक्षा में आते हो या घर पहुंचते हो, तब क्या करते हो? तुम पानी पीते हो। जरा सोचो, प्यास लगने पर अगर हमें पानी ना मिले तो क्या होगा? तो हम प्यासे मर जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें प्यास लगती है इसलिए पानी पीते हैं। वास्तव में पानी के अतिरिक्त किसी दूसरी चीज से प्यास नहीं बुझती। जनसंख्या में तीव्र वृद्धि, तीव्र मीन्स तेजी से वृद्धि होने के कारण, बढ़ोतरी होने के कारण भारत में पानी की समस्या बहुत गंभीर हो गई है।
सन 1901 में हमारी जनसंख्या का घनत्व 77 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। उन्नीस सौ इक्यानवे में बढ़कर दो सौ सड़सठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर पहुंच गया और लगभग 300 व्यक्ति प्रति वर्ग किसी किलोमीटर से भी अधिक हो गया है। सन दो, दो हजार साठ तक कृषि के क्षेत्र में करीब 120 अरब घन मीटर पानी की आवश्यकता होगी। हमारे देश की जनसंख्या जितनी तेजी से बढ़ रही है, सबकी प्यास बुझाने के लिए पानी की मांग भी उतनी ही बढ़ रही है। वैसे तो हम नदी, झरना, तालाब, कुएं से जल प्राप्त करते हैं, लेकिन कूड़ा कचरा डालकर हम नदियों और तालाबों का पानी गंदा कर रहे हैं। पानी में जब बहुत अधिक गंदगी हो, उसका होना या ना होना बराबर है। पानी अगर गंदा हो तो हम उसका उपयोग नहीं करते, क्योंकि गंदा पानी पिया नहीं जाता। मटमैले पानी जिसमें धूल और मिट्टी के कण मिले होते हैं, ऐसे पानी को पेड़ पौधों की सिंचाई हो सकती है, लेकिन इसमें कल कारखानों के रासायनिक पदार्थ घुल जाते हैं, तो ये पेड़, ये जो पानी होता है वो भी पेड़ पौधों को सिंचाई के काम नहीं आ सकता, क्योंकि कल कारखानों में कचरे में विषैले पदार्थ मिले होते हैं, जिससे समस्त प्राणी जगत को खतरा है और उसके द्वारा पेड़ पौधे भी मर जाएंगे। शहरों की विभिन्न नालियों से निकलने वाला गंदा पानी अधिकांशतः नदियों में प्रवाहित कर दिया जाता है। इसके कारण नदी भी प्रदूषित हो रही हैं और उपयोगी नहीं रह, ऐसे नदियों का पानी प्रदूषित हो जाता है और वह उपयोगी भी नहीं रहता है। ऐसा पानी यदि दोबारा साफ कर लिया जाए तो शौचालयों, बागवानी, औद्योगिक संस्थाओं यानी कारखानों में विभिन्न कार्यों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। कुओं, तालाबों, नदियों में जो जल गर्मी अधिक होने के कारण सूख जाता है, उस जल को फिर वर्षा ऋतु में जल की बूंदों के रूप में हमें वापस मिलता है। लेकिन हमारे देश में वर्षा वर्षा कहीं कभी ज़्यादा होती है तो कभी कम होती है। बहुत सी ऐसी जगह भी है जहाँ बहुत ही कम बारिश होती है और जहाँ बहुत ऐसी जगह है जहाँ अत्यधिक बारिश होती है। सब जगह एक समान वर्षा न होने के होने से कहीं तो बाढ़ आ जाती है और कहीं सूखा पड़ जाता है। बाढ़ से वर्षा का अधिकांश जल बह जाता है और जान माल का खतरा भी बन जाता है, इंसान की जान भी चली जाती है जहाँ बाढ़ वगैरह आ जाती है, हर चीज़ की परेशानी हो जाती है।
सूखा पड़ने से कुओं, तालाबों, नदियों का पानी सूख जाता है और सबको पीने का पानी नहीं मिलता। सूखे इलाकों में लोग एक एक बूंद पानी को भी तरस जाते हैं। मीलों पैदल चलकर वो जाने कहाँ कहाँ से पानी को भरकर लाते हैं। नहाने धोने की बात तो छोड़ो, खाना बनाने, पकाने और पीने के लिए भी उनके पास पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं होता। बड़े शहरों में जहाँ पर्याप्त मात्रा में जल उपलब्ध है, लोग पानी यूं ही नष्ट करते हैं। जहाँ पानी होता है वहाँ पानी का दुरुपयोग किया जाता है, मतलब उसका उपयोग गलत किया जाता है। रेगिस्तान में जहाँ साल साल भर तक पानी नहीं बरसता, लोग बूंद बूंद को पानी को इकट्ठा करके अपना काम चलाते हैं। दुनिया के अनेक इलाकों में काफ़ी समय तक वर्षा नहीं होती। कोयले पर आधारित बिजली घरों का प्रशीतन के लिए पानी की जरूरत होती है। प्रति पाँच पॉइंट पिचहत्तर मेगावाट बिजली उत्पादन के लिए लगभग ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन क्यूसेक पानी की जरूरत पड़ती है। इसी तरह धरती का रूप परिवर्तन करने वाले सदा मनुष्य हित में अर्पित रहने वाले जीवन उपयोगी जल की महिमा और आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए यह बहुत ज़रूरी है कि वर्षा को पानी संरक्षण मतलब उसे संरक्षण उसका अच्छी तरह से, अच्छे ढंग से उसका उपयोग किया जाए और भंडारण उन्हें उसे इकट्ठा किया जाए कि उचित व्यवस्था की जानी चाहिए वर्षा के पानी को। पानी की एक बूंद भी व्यर्थ में ना गंवाई जाए, वरना अंधाधुंध कटाई और कढ़ाई में रोक लगाई जाए। वनों की, जो वनों की अंधाधुंध कटाई होती है, क्योंकि बारिश किससे होती है? पेड़ों से। पेड़ों पेड़ जहाँ कटेंगे तो वहाँ क्या नाम है, बारिश कम होगी, ऋतु चक्र होगा ही नहीं। वनों की अंधाधुंध कटाई और कढ़ाई में रोक लगानी चाहिए और बहुत अधिक मात्रा में पौधारोपण यानी हमें पौधे लगाने चाहिए। ऋतु चक्र समय के अनुकूल चलता रहे, मतलब समय समय पर बारिश होती रहे, समय समय पर गर्मी भी होती रहे और समय समय पर ठंड भी होती रहे। अन्यथा आने वाले समय में पानी भी बाजार में बिकने वाली वस्तु बन जाएगा, बनकर रह जाएगा। बच्चों, अब तुम समझ गए होगे कि जल कितना मूल्यवान है। कभी-कभी तो मूल्य देने पर भी जल नहीं मिलता। हम अगर पैसे भी दें तो इसे खरीद नहीं सकते। ऐसे बहुमूल्य जल को जिसका कोई मूल्य ना हो, उसको नष्ट होने के, नष्ट करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। इसे बचाने के लिए तुम प्रयास करते रहो। जैसे हम, जब हमें प्यास लगती है तो हम गिलास में उतना ही पानी लें जितना कि हमें ज़रूरत है। जब हम ब्रश करते हैं तो नल की टोंटी यानी नल को खोल देते हैं, नल की टंकी को, और जब वो पानी जो है वेस्ट जाता रहता है, बेकार जाता रहता है।
जब कुल्ला करना हो तभी नल चलाएं, जब हमें अपना ब्रश धोना हो जब ही नल चलाएं। ऐसे हम अब पानी की बचत कर सकते हैं। नहाते समय बाल्टी में पानी लेकर मग से पानी डालकर नहाने से पानी कम खर्च होता है। आंगन और कमरों को धोने की अपेक्षा अगर बाल्टी में थोड़ा पानी लेकर हम पोंछा लगाएंगे तो पानी कम खर्च होगा। इस तरह से हमें पानी, हमारे पास पानी की बचत भी रहेगी। फल सब्जी धोने के बाद उस पानी को पेड़ पौधों में डाल दो। इस प्रकार कपड़े धोते समय, बर्तन धोते समय और कार धोते समय भी अगर थोड़ी सावधानी बरती जाए तो हम बहुत सारा पानी बचा सकते हैं। अतः बच्चों, मन ही मन पानी को अधिक से अधिक बचाने का संकल्प लो। तो हमें इस पाठ में पढ़ाया गया, हमें इस पाठ में जानने को मिला कि पानी एक बहुमूल्य चीज़ है जिसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा जिसका संरक्षण करना चाहिए, जिसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा हमें इसे बचाना चाहिए। ये कुछ बच्चों कठिन शब्द अर्थ दिए गए हैं जिन्हें आप अच्छी तरह से देखना और याद करना। अमृत, सुधा, वास्तव में, सचमुच में, प्रशीतन, ठंडे करने की क्रिया, उपयोग, इस्तेमाल, इस तरह से आपको ये कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं जिन्हें अच्छी तरह से देखना और याद करना और बोलने का भी प्रयास करना। ये आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं जो आपको आपके साप्ताहिक गृह कार्य में दे दिए जाएंगे। धन्यवाद।